संस्कृत भाषा को देव भाषा कहते हैं। संस्कृत भाषा का जनक महर्षि पाणिनि है।
हेलो फ्रेंड, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज संस्कृत का कुछ क्वेश्चन सीटेट का करा रही हूँ, तो चलो आए देखें। इसमें एक श्लोक दिया गया है, चार लाइन, उसको पढ़ के फिर नीचे उसका आंसर देना है। एते सत्पुरुषा पदार्थ घटका स्वार्थानां परित्यज्य ये सामान्य च प्राथमिर्धम भीर्त स्वार्था विरोधेन ये एते मानुष रक्षसा परम हितम स्वार्थाय निध्यन्ते ये ये निध्यन्ति निर्थकः परहितं ते के न जानीमहे। सत्पुरुष कौन है? वह वह सत्पुरुष है जो अपना सांसारिक पदार्थ को छोड़ के परोपकार की भावना रखते हैं, परहित का कार्य करते हैं, वही सत्पुरुष है। तो दो लाइन में जो है समान यच प्रार्थ मूर्धम भीरता, सामान्य व्यक्ति कौन है? जो दूसरे की भलाई के लिए परिश्रम करते हैं, दूसरे का हित करते हैं, वही सामान्य पुरुष है। दूसरे के धर्म में ही, दूसरे को परोपकार करने में ही धर्म है और दूसरे को पीड़ा देना ये अधर्म है। एते मानुष राक्षसा परहितम स्वार्थाय निध्यन्ति ते निधिनित ये ये निध्यन्ति निर्थक परहितम ते के न जानीमहे। जो मनुष्य अपने हित के लिए दूसरे को बुराई करते हैं वह व्यक्ति सत्पुरुष नहीं होते हैं। सत्पुरुष वे होते हैं जो दूसरे का जो दूसरे का भलाई करते हैं। अब आए क्वेश्चन देखें। के सत्पुरुषा भवन्ति, सत्पुरुष कौन होता है? ऑप्शन ए ये पुत्रान पालयन्ति, ये स्वार्थ विहाय परोपकारं कुर्वन्ति, ये स्वार्थ साधयन्ति, ऐसा धनम नास्ति। इसका सही आंसर होगा बी, ये स्वार्थ विहाय परोपकार कुर्वन्ति। मानुष राक्षसा किम कुर्वन्ति? मनुष्य को राक्षस को किस मनुष्य को यहाँ पे राक्षस कहेंगे? जो मांस भक्ष्यति, ऑप्शन ए में है मांस भक्ष्यति, बी में है स्वार्थाय परहित नाशयन्ति, सी विद्याभ्यासम न वाञ्छन्ति, डी में बंधु हत्या कुर्वन्ति। उस मनुष्य को कहेंगे जो स्वार्थाय परहित नाशयन्ति। इसका सही आंसर बी होगा। आगे देखें, स्वार्था विरोधेन परहितम कुर्वाणः के, दूसरे को परहित मतलब दूसरे को, दूसरे को भलाई है कौन मनुष्य करते हैं? सामान्य सत, ऑप्शन ए में सामान्य, बी में सत्पुरुषा, सी में देशाभिमानिना, डी में राक्षसा। इसका सही आंसर होगा सामान्य। ऑप्शन ए अनुष्टुप छंदसी, बी मात्रा छंदसी, सी शार्दूल विक्रीडित तच्छ छंदसी, डी वंश वंश अस्थस छंदसी। इसका सही आंसर होगा सी शार्दूल विक्रीडित तच्छ छंदसी। आगे देखें, व्याख्यानात्मक पाठने एतस्य च मंत भवति। ऑप्शन ए साहित्य कल्पनानां, लोकोक्तीनां लोकोक्तीनाम् अलंकाराणां च द्वारा अभिव्यक्तीनामर्थानाम्। ऑप्शन बी पाठ्य साक्षादुक्तानाम् अर्थानाम्। ऑप्शन सी वास्तवांशानां घटनासरणीनां प्रधान विचाराणां सामान्यीकरणम्। ऑप्शन डी मौखिक संरचनानां चित्रणस्य समान रचनाभिः अथवा समान शब्दैः कथालेखनस्य। इसका सही आंसर होगा ए साहित्य कल्पनानां लोकोक्तीनाम् अलंकाराणां च द्वारा अभिव्यक्तानामार्थानाम्। आगे देखें, उपलब्ध समस्त संकेतोपयोगेन समग्र पाठस्य व्याख्यानम् एतदपेक्षते। ऑप्शन ए शब्दार्थ कौशलम, बी शब्दार्थ कौशलम, ऑप्शन सी व्याकरण कौशलम, संरचना कौशलम च, ऑप्शन डी संदर्भिक पाठ्यपुस्तक अवबोधनम। इसका सही आंसर होगा संदर्भिक पाठ्य वस्तुओं को अवबोधन की जो अपेक्षा करता है। ऑप्शन डी संदर्भिक पाठ्यपुस्तक वस्तुनः अवबोधनम। भाषा शिक्षण विषय व्यवहारवादी विचारधारायाम ऑप्शन ए अनुभवाय प्रामुख्यं प्रदीयते, ऑप्शन बी बोधनस्य केन्द्रः छात्रो भवति, ऑप्शन सी शाला शिक्षकश्च प्रधान पात्रः वहतः, डी उत्प्रेरणा प्रति प्रत्युत्तर संबंध संवर्धनस्य प्राधान्यं विद्यते। भाषा शिक्षण के विषय के अंतर्गत व्यवहारवादी विचारधारा में उत्प्रेरण प्रत्युत्तर संबंध की संवर्धन की प्रधानता होती है। इसका सही आंसर होगा उत्प्रेरणा प्रत्युत्तर संबंध संवर्धनस्य प्राधान्यं विद्यन्ते। सही आंसर इसका डी होगा भाषा के व्यवहार में। आगे देखें, औपचारिके अनौपचारिके व संभाषणे एतदावश्यकम्। ऑप्शन ए सूक्त भाषा कौशलानाम उपयोग, ऑप्शन बी लेखन कौशलम, ऑप्शन सी विस्तृत पाठनम, ऑप्शन डी दीर्घ भाषणम। इसका सही आंसर होगा ए औपचारिक एवं अनौपचारिक संभाषण में सूक्त भाषा का कौशल का उपयोग आवश्यक हो, होता है। यह सूक्त भाषा जो भावों का संग्रह होता है और गंभीर को अपने में संजोगे रखता है। सूक्त भाषा कौशलानाम उपयोग। कः बलवन्तः न बाधते शीतम, कमलवन्तः न बाधते शीतम इति एतदुदाहरणम्। इसका उदाहरण क्या है?
ऐसा कौन बलवान है जो जिसे शीत बाधित नहीं करता है? ऑप्शन ए संभंग श्लेषस, ऑप्शन बी अभंग श्लेषस, ऑप्शन सी उपमा उपमालंकारस, डी रसध्वनि। इसका सही आंसर होगा संभंग श्लेषस। आगे देखें, विचार विचार मंथनम संप्रयोजन भवन्ति ब्रेन स्टॉर्मिंग। सुविचारेभ्यो बहिर्गन्तुमिष्यते। ऑप्शन बी यदा चिन्तन विधानानि स्थापितानि, सी मूल यदा मूलभूत विचारं प्रचारयितुम् इष्यते, यदा विषय विभिन्नक्षे सर्जनात्मकविधानं सर्वधर्मपेक्षितम्। इसका सही आंसर होगा इसका विचार मंथनम, विचार का मंथन कौन करता है? ब्रेन स्टॉर्मिंग परिणाम नई विद्या को प्रतिपादन होता है। इसका सही आंसर होगा डी यदा विषया विभिक्षणे सर्जनात्मक विधानानां सर्वधर्मपेक्षितम्। शिक्षणस्य आरंभ बिंदु परिवर्तयितुं छात्राणाम् अवबोधन दौर्बल्य गवेषणाय क्रियमाणं मूल्याङ्कनं भवति। ऑप्शन ए निदानात्मक, बी सत्राकृतं, सर्जनात्मकं, संकलनात्मकम। इसका सही आंसर होगा निदानात्मकम। आगे देखें, प्राथमिकस्तरे छात्रै पुनः पुनः क्रियमाणा दोषा इमे। ऑप्शन ए उच्चारण दोषा, बी लेखन दोषा, सी तर्क दोषा, डी व्याख्यान दोषा। इसका सही आंसर होगा उच्चारण दोषा। प्राथमिक छात्र जो पहले सबसे पहले पुनः धीरे धीरे क्या करता है, उच्चारण करना सीखता है, उच्चारण दोषा। आगे देखें, मूल्यांकनम नाम। ऑप्शन ए लक्ष्य सिद्धि मापनम, रचनात्मिकम संकलनात्मिकम च परीक्षा, वार्षिकी परीक्षा, कल्या परीक्षा सह आकलने की करणम। इसका सही आंसर होगा लक्ष्य सिद्धि मापनम। मूल्यांकन का नाम लक्ष्य सिद्धि मापन में होता है। मूल्यांकन पद्धति से व्यक्ति मूल्यांकन पद्धति से व्यक्ति के गुण दोष का विवेचन होता है, इसे लक्ष्य सिद्धि मापन। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए। ग्रंथ पाठे नियमानुसारेण यादृच्छया ओ अप अपनीतानां शब्दानां स्थाने छात्रे पदपूर्णः यस्या प्रक्रियायां क्रियते सा परीक्षा। ऑप्शन ए रिक्त स्थान पूरम, बी क्लोसु विधानम क्लोज, ऑप्शन शब्द समापत्ति, ऑप्शन डी अवधारणम। इसका सही आंसर होगा बी क्लोसु विधानम।
बोध का नाम आधा कर्तव्यम। भाषा बोध का नाम आधा आधम कर्तव्यम। भाषा बोध की पहली आवश्यकता है भाषा की पूर्ण जानकारी होना और कौशल छात्रों को विषयगत कुशलता का सही मानदंड स्थापित करना। भाषा बोध का नाम आधा कर्तव्यम। ऑप्शन ए सविवरणम संपूर्ण पाठबोधनम, बी छात्राणां भाषा दोष शोधनम, सी छात्राणां संवहन कौशल विवर्धने सह सहायम, डी व्याकरण परिकल्पनानां विवरण रूप निष्पत्तौ अभ्यास वर्ग प्रदानं च। इसका सही आंसर होगा सी छात्राणां संवहन कौशलान विवर्धने सहायम। व्याकरणस्य लक्षणम। ऑप्शन ए भाषा प्रवाहम, ऑप्शन बी भाषायां प्रस्तुति, सी भाषा दर्शनम, डी भाषा सिद्धांतम। इसका सही आंसर होगा डी भाषा सिद्धांत। व्याकरणस्य लक्षणम, व्याकरण का लक्षण भाषा सिद्धांत कौन सा है? तो भाषा व्याकरण का लक्षण है भाषा सिद्धांतम। वाक कौशलस्य वर्धने परिणामकारी गतिविधिषु अन्यतमः। ऑप्शन ए स्थान प्रतिसरण्य अभ्यासम, वस्तुनिष्ठ व्याकरण परीक्षा, अभिनय वाचनम। इसका सही आंसर होगा वाचनम। सामाजिक संपर्कस्य संस्थापनाय संरक्षणाय च भाषायाः उपयोगः एवं अभिधीयते। ऑप्शन ए भाषायां संवादात्मिका क्रिया, औपचारिकोपगमः, सी विश्लेषणात्मक उपगमः, डी प्रत्यक्षोपगमः। इसका सही आंसर होगा भाषिया भाषायां संवादात्मिका क्रिया। आगे देखें, चलो आगे देखते हैं। अस्मिन् वादे संज्ञानात्मक व्यवस्थायां संवर्धनं भाषाभिव्यक्तेः पूर्ववर्ती भवेत् इति परिगण्यते। ऑप्शन ए प्याजे महोदयस्य पद्धति, बी प्रकृति प्राकृतिक दर्शनम, सी रचनात्मकोपगमः, डी प्रक्रियात्मकोपगमः। इसका सही आंसर होगा ए प्याजे महोदयस्य पद्धति।
धन्यवाद। Like, share and subscribe.